Hey guys, welcome back to the channel. I am Aryan Singh, intern at AIIMS New Delhi. और जैसे कि मैंने आपको प्रॉमिस किया था कि मैं partial drop पे एक वीडियो बनाऊंगा, तो ये रही वो वीडियो। इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे एट ग्रेट लेंथ कि कैसे आप अपना टाइम मैनेज कर सकते हो अगर आप नीट की प्रिपरेशन करना चाहते हो, क्योंकि आपका मन अभी भी लगा हुआ है कि यार आपको एमबीबीएस ही करना है, कहीं ना कहीं आपको फील होता है कि यार ठीक है इस बार नीट का पेपर खराब गया, कोई बात नहीं, पर हाँ मेरे को Neet 2023 देना है। बट पेरेंट का प्रेशर या फिर आपको अंदर से ये भी लग रहा है एट द सेम टाइम कि यार प्रिपरेशन तो करना चाहता हूँ पर टाइम बहुत निकल गया, शायद कोई ना कोई कोर्स ज्वाइन कर लेना चाहिए, वेटनरी हो, बीएससी हो, आयुर्वेदा हो, होम्योपैथी हो। तो partial drop is a viable option मैं इस वीडियो के थ्रू आपको बताना चाहता हूँ। और टाइम कैसे मैनेज करना है, इसलिए आप दो घड़ी देख सकते हो यहाँ पे, वो भी मैं आपको अच्छे से समझाने वाला हूँ। तो बहुत समय लेकर के यार मैंने ये कंटेंट क्रिएट किया है सोच समझ के। Please do like, share and subscribe, right. And चलिए शुरू करते हैं। पहली चीज मैं आपको बता दूं कि मैंने आपके लिए इंटरव्यूज जो है ना यार प्लान कर लिए हैं उन स्टूडेंट्स के साथ जो partial drop के साथ सक्सेसफुल हुए हैं, सो that आपको एक वैलिडेशन मिल जाए। एक्सटर्नल वैलिडेशन यार कभी-कभी लाइफ में ना बहुत हेल्पफुल हो जाती है। आपको एक एग्जाम्पल मिल जाता है, आइडल मिल जाता है कि यार हाँ इस बंदे की वजह से ना मेरे को मेहनत करनी है लाइफ में, ठीक है। वो इंटरव्यूज अगर आप देखना चाहते हो यार तो subscribe to the channel and मैं वो ना आपके लिए अपलोड कर दूंगा इन नियर फ्यूचर, ठीक है। पहली चीज आपको याद रखनी है यार कि आप जीरो से शुरू नहीं कर रहे हो, ठीक है। आप जीरो से नहीं शुरू कर रहे हो, आप स्क्रैच से नहीं शुरू कर रहे हो। अगर आपके 300-400 का स्कोर आ रहा है तो आप जीरो पे नहीं हो, आप कुछ ना कुछ थ्योरी प्रिपेयर कर रखे हो, आपको कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट्स आते हैं, आपको एमसीक्यू सॉल्व करना आता है, बेसिक लेवल के एमसीक्यू, शायद आपने कुछ मॉक टेस्ट नहीं दिए होंगे, कुछ ना कुछ आपके एरर्स होंगे, कुछ गलतियां की होंगी जिसकी वजह से आप अच्छा स्कोर नहीं कर पाए। तो जीरो पे नहीं हो आप, ये याद रखना। जिनका स्कोर बहुत कम आ रहा है यार, फिर देखो मैं तुम्हें अनरियलिस्टिक, अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस नहीं देना चाहूंगा, ठीक है, कि आप 200 ला रहे हो तो partial drop लेके आप फोड़ दोगे, नहीं। अगर आप 400, 450 के आसपास के रेंज में हो या फिर उससे ज़्यादा सिक्योर कर रहे हो तो आप फाइट मार के ना यार College के साथ टाइम मैनेज करके, कैसे टाइम मैनेज करना अभी बताने वाला हूँ, आप क्वालिफाई कर सकते हो नीट, ठीक है। Qualify in the sense, qualify नहीं मतलब हाँ 600 प्लस 620 प्लस ला सकते हो और उससे ज़्यादा भी ला सकते हो अगर अच्छे से अभी से मेहनत करना शुरू करते हो। कैसे मेहनत करना चलो बात करते हैं, ठीक है। तो अपन क्या करने वाले ना यार, ये दो क्लॉक है, आपको देख लो ध्यान से, ये 12-12 घंटे के टाइम स्लॉट्स में मैंने दो क्लॉक आपके लिए बना दिया। अब आपको क्या करना है, आप देख सकते हो एक ग्रीन है जोन, एक ब्लू जोन है और एक रेड जोन है। तो R G B primary colours होते हैं, उसी के बेसिस पे मैंने कंटेंट बनाया, ठीक है। तो eight to eight, eight A M in the morning to eight P M in the evening, एक बारह घंटा का स्लॉट हुआ, और दूसरा स्लॉट हुआ eight P M in the evening to eight A M of the next morning, ठीक है। तो इसमें हम लोग ने डिवाइड कर लिया। अब आप ध्यान से देखो, ब्लू वाले एरिया वो है जो एट ए एम से शुरू हो रहा है, फोर पी एम पे खत्म हो रहा है। ग्रीन वाला four P M to eight P M है, एंड then Eight P M to twelve midnight है, ठीक। रेड जोन जो क्या है आपका ट्वेल्व टू एट ए एम है, राइट। अब बात करते हैं इनका मतलब क्या है, इन कलर्स का क्या मतलब है, ठीक है। बहुत सोच समझ के बनाया यार, अब देखना आपको बहुत अच्छा आइडिया लगेगा कि क्या हम करने वाले हैं, ठीक है। आपको क्या करना है बेसिकली, तो रेड वाला जो एरिया ना यार वो इनएक्सेसिबल है, मतलब कि आपका College के सेल्फ स्टडी में टाइम जाएगा। आप College अगर ज्वाइन करते हो यार तो आपको पास होना पड़ेगा। मेरी जो स्टूडेंट से बात हुई थी जो College के साथ ड्रॉप किए थे, उनका एक बड़ा चैलेंज ये होता है कि उन पर प्रेशर रहता है कि यार उन्हें College के एग्जाम भी पास करने हैं, कुछ ना कुछ basic number of classes attend करने ताकि उनका अटेंडेंस मेंटेन रहे, ठीक है। तो College की सेल्फ स्टडी करनी है, उसमें आपको क्या करना है, आपको रेगुलर जो है सेल्फ स्टडी करनी होगी। ओनली इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को पढ़िए, सीनियर के पास जाइए, मार्क कर करवा लीजिए। College हैक बता रहा हूं आपको, ये एमबीबीएस में भी हम करते हैं। सीनियर के पास जाइए, अगर पास होना है तो सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पूछ लीजिए कि क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, पढ़ के रखना है, उसको रट लो और या फिर उसको समझ लो और स्टार्टिंग से समझना शुरू करो, उसको रेगुलरली पढ़ो और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको करने हैं। तो ये वो टाइम है जो इनएक्सेसिबल है, ठीक है, जिसमें आप नीट की प्रिपरेशन नहीं कर सकते। अभी पूरा देखोगे ना तब समझ में आएगा यार, ठीक है। अभी थोड़ा वेट करो और फिर आप सोओगे, ठीक है। तो सोने का जो टाइम होगा वो भी आपका क्या है, इनएक्सेसिबल है, राइट, ठीक है। तो ये आपका कहां से कहां था, ये जो चीज है आपकी है ट्वेल्व टू एट। तो रात को मैं कहूंगा यार जब आप एकदम थक चुके हो ना, क्लास जाओगे, College जाओगे, आप थक चुके हो, तब आप रात को पढ़ाई करोगे College का और पढ़ के सो जाओगे। एक से डेढ़ घंटा स्टार्टिंग से पढ़ रहे होगे ना तो आप टच में रहोगे, एग्जाम के समय अच्छा कर लोगे। अब जी जो है वो आपका ग्रीन है, वो नीट के लिए, मतलब नीट की तैयारी कर रहोगे। आप देख लो एक बार पीछे जाकर के क्या था ग्रीन। ये क्या करूंगा ना मैं, ये पीडीएफ अपने टेलीग्राम चैनल इम्जोनियन एआरएस पे अपलोड कर दूंगा, जो भी मैंने आपको नोट्स दिए। बेसिकली ये आपके लिए टेम्पलेट की तरह, एक रिमाइंडर की तरह एक्ट करेंगे जब भी आप डिस्ट्रैक्ट हो रहोगे ना partial drop ले, लेते वक्त, ठीक है। तो तुम्हें ये याद आएगा कि आर्यन भैया का ये पीडीएफ है, इसको मेरे को आंख बंद करके फॉलो करना है, बहुत सोच समझ के इन्होंने बनाया, मेरे को फॉलो करना है। और इसी पे आप एडिट कर सकते हो, ठीक है। उस क्लॉक पे भी आप एडिट कर सकते हो, इसका प्रिंट आउट ले लेना। टेलीग्राम चैनल इम्जोनियन एआरएस लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां पे मैं ये अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो ग्रीन वाला एक बार जाके देखो क्या था, ग्रीन वाला क्या था, फोर टू एट, ठीक है, और फिर एट टू ट्वेल्व, ठीक। तो उसी में आपका डिनर टाइम भी आ गया, eight to nine dinner time ले लो। तो आपके पास दो तीन घंटे के स्लॉट है यार, अच्छे खासे दो तीन घंटे के स्लॉट है। फोर टू फाइव आपको क्या करना है, आप जब College से आओगे ना, देखो एट टू फोर तो आपका College होगा, मैं ये अज्यूम कर रहा हूं, इसलिए उसको बफर जोन में रखा हूं, ब्लू में College जो है बफर है, ठीक है। क्यों, मैं वो भी समझाऊंगा आपको। अब देखो फोर टू एट जो टाइम है, आप College से मान लो चार बजे भी फ्री होते हो, चार से पांच सो जाओ कि College से आप कट ऑफ हो जाओ, सो के उठे फ्रेश माइंड से, तीन घंटे पढ़ने बैठे, फिर एट टू नाइन आपका क्या है, डिनर टाइम हो गया, हंसी मजाक किया दोस्तों के साथ, फिर सिंसियरिटी के साथ फिर से नाइन टू ट्वेल्व पढ़ने बैठ गए, अब इसमें करना क्या, दो तीन घंटे का स्लॉट है ना, लमसम मोटा मोटी आप ये देख सकते हो कि थ्योरी आपको करना है, एमसीक्यू और उसकी एनालिसिस करनी है। थ्योरी आप अपने जो पहले नोट्स बना रखे हो ना उससे आप कंप्लीट कर सकते हो थ्योरी, ठीक है, जो नोट्स बना रखे हो उससे, या फिर आप कोई RECORDED लेक्चर ज्वाइन कर सकते हो, उसको टू एक्स पे देख लेना, लाइव मत ज्वाइन करना, अनड्यू स्ट्रेस होगा आपके ऊपर, ठीक है। तो अगर आप चाहते हो मैं इसमें आपकी हेल्प करूं, कुछ एक्स्ट्रा DISCOUNT दे दूं, तो आप Google form link description में दे रखा है, उसको फिल कर दीजिए, हमारी टीम आपको कॉन्टैक्ट करेगी और RECORDED कोर्स का एक्सेस दे देगी, ठीक है, at a very affordable price, and आप उसको टू एक्स पे देख सकते हो, क्वालिटी कंटेंट मिलेगा, कोई हवाबाजी नहीं हो रही होगी, ठीक है। फिर एमसीक्यू और उसकी एनालिसिस, ये तीन घंटे आप करो, इंपॉर्टेंट है यार। तुम भी जानते हो कि इस बार तुम्हारा सिलेक्शन इसलिए नहीं हुआ था क्योंकि तुम्हें एप्लीकेशन नहीं आता था, थ्योरी आती थी, अप्लाई करना कभी नहीं सीखे। और एमसीक्यू में दोनों चीज आती है, मॉक टेस्ट आएगा तो तीन घंटे बैठ के दे लो, या फिर क्या करना है आपको एमसीक्यू प्रैक्टिस करना है, क्वेश्चन का सोर्स चाहिए तो आप TARGET BATCH ज्वाइन कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं प्रोवाइड कर देता हूं आपको, ठीक है, आप ज्वाइन कर सकते हो, आपकी मर्जी, आपको कोई और सोर्स यूज करना आप कर लो, ठीक है, यू आर नॉट बाउंड, मैं आपका हाथ पकड़ के Enroll नहीं करा रहा हूं, ठीक है, आपकी मर्जी, आपको भरोसा है मेरे पे तो आप कर सकते हो। बट मैं आपको ये बता दूं, क्वालिटी क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, बुकमार्क फीचर मिलेगा, DPP generator, custom test create करने का आपको ऑप्शन मिलेगा, फ्लैश कार्ड मिलेंगे एंड टेस्ट सीरीज भी मिलेगी विद कैश प्राइस, ठीक है। तो एमसीक्यू प्रैक्टिस एंड एनालिसिस सबसे इंपॉर्टेंट चीज है, करना ही करना, ठीक, इसको मिस आउट नहीं करना, ठीक है बच्चे। अब ये देखो बफर जोन क्या है। अब बफर जोन वो है आपका जब आप College में हो, ठीक है, क्लास अटेंड करो। पहली चीज तो याद रख लो यार, वर्ल्ड का कोई भी College हो और कोई भी कोर्स हो, रोज क्लासेस जो है सभी की सभी क्लासेस इंपॉर्टेंट नहीं होती है। हमें लगता है एट टू फोर तो हम बिजी हो गए, नहीं, ऐसा नहीं होता। एमबीबीएस में मैंने भी यार क्लासेस अटेंड किया, कई बार क्लास में सो रहा होता हूँ या फिर क्लास में हम लोग उस समय मिनी मिलिशिया खेल रहे होते थे। तो तुम पे डिपेंड करता है ये तुम्हारा बफर जोन, तुम इसको कैसे निचोड़ के यूज कर सकते हो। इसलिए मैंने ये फोटो डाल दी, ये तुम्हें रिमाइंड करेगा तुम इसको निचोड़ देना, ठीक है, पूरा जूस निकालना है इसका, ये जो समय है, ठीक है, इसको तुम यूज कर सकते हो अपने फेलियर को ना सक्सेस में कन्वर्ट करने के लिए। इस टाइम को तुम यूज कर सकते हो जो College का टाइम होगा। इसमें क्या करना, तुम पीछे बैठो, ठीक है, फ्लैश कार्ड है तुम्हारे पास, उससे रिवाइज कर लो, ठीक है, या फिर बायोलॉजी की एनसीईआरटी की फोटो लेके जाओ, उसको बायोलॉजी रिवाइज कर लो, कुछ प्रीवियस क्वेश्चन लगा लिए, ठीक है। हो सकता है बीच में आप अपने दोस्तों को बोल लो कि आप प्रॉक्सी लगा दे, मेरा कोई टेस्ट आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे आप नॉट सो बिजी रहोगे एवरीडे, आठ से चार पूरे समय बिजी नहीं रहने वाले हो, समझ रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत टाइम सेव कर सकते हैं, इसलिए सबसे ट्रिकी एरिया होता है ये बफर, अपना जो आपका टाइम है ना एट टू फोर का, उसको यूज करना। और डेली तो क्लासेस भी नहीं होती है, और कई बार तुम आठ से दो ही क्लासेस जाओगे, दो से चार फ्री रहोगे, ठीक है। तो मैंने बहुत ब्रॉडली कह दिया आपके आठ से चार आप डेली बिजी भी हो गए ना यार, तो तुम ऐसे टाइम निकाल सकते हो। उसके बाद भी तुम्हारे पास छह घंटे पढ़ने को है, तो ये मत सोचो कि तुम छह घंटे डेली नहीं पढ़ सकते। इतना तो यार नीट का बच्चा जो ड्रॉप लेके पढ़ रहा होता है ना, प्योर ड्रॉप, प्योर ड्रॉप घर पे बैठकर, वो भी नहीं पढ़ता क्योंकि दिन भर उसके दिमाग में डिस्ट्रैक्शन चल रहा होता है, खाली दिमाग शैतान का घर, ठीक है। अब आ जाओ, एग्जाम सीजन जब आएगा, जब मतलब जैसे ही तुम्हारे college का एग्जाम का डेट डिक्लेयर होगा ना, कि मान लो आज जब ये वीडियो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूं, ठीक है, अब मेरे को आज मिल गया यार कि एक महीने बाद से ना एग्जाम है, कोई आपका मिड सेमेस्टर एग्जाम है college का, ठीक है, नीट की बात नहीं कर रहा हूं, मॉक टेस्ट की बात नहीं कर रहा हूं, तो उसी दिन से तुम्हें पढ़ना शुरू करना है। अब बफर जोन का ना तुम थोड़ा थोड़ा एग्जाम प्रेप पे शिफ्ट कर दो, एग्जाम के लिए प्रिपेयर करना शुरू कर दो उसमें, ठीक है। सिर्फ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ना है, सीनियर से मार्क करा लेना college में क्या क्या इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है, ठीक है। Previous year questions five to eight years का लगा लो, उसी से घुमा फिरा के क्वेश्चन क्रिएट किए जाते हैं college में। मैं तुम्हें बता देता हूँ, एमबीबीएस में भी यही होता है, वहां पे भी यही होगा तुम्हारे college में, ठीक है। और कोई स्टडी बडी ढूंढ लो अपना जिसका नीट का गोल सेम हो, तुम्हारे लिए ना ईजी हो जाएगा पढ़ना, ठीक है, और कम डिस्ट्रैक्टेड रहोगे, क्योंकि बहुत डिसिप्लिन की जरूरत पड़ती है यार जब तुम partial drop लेते हो, क्योंकि तुम्हारे बाकी दोस्त ना मजे मार रहे होते हो, ठीक है। तो ये जरूरी नहीं है, नॉट नेसेसरी, बट हाँ अगर स्टडी बडी तुम्हें मिल जाएगा तो काम तुम्हारा आसान हो जाएगा। अब नीट से तुम्हें टच में रहने के लिए, अब एग्जाम सीजन आता है तो बच्चे क्या करते हैं, पैनिक कर जाते हो, उनका रहता है कि एग्जाम का प्रेशर है, मॉम डैड ने यार कोर्स में भी पैसा लगाया, ठीक है, तो फेल नहीं हो सकते, प्रेशर रहता है। अब उस प्रेशर में अगर वो पूरा एग्जाम के प्रिपरेशन में डूब जाएंगे तो नीट का टच चला जाएगा। तो नीट के सिलेबस के टच में कैसे रहें, आप बायोलॉजी की एनसीईआरटी रिवाइज कर सकते हो, इनऑर्गेनिक रिवाइज कर सकते हो, ऐसी चीज़ जो मेंटली कम टैक्सिंग हो, जो रिवाइज करना हो, फटाफट फ्लिप करते रहना डेली बेसिस पे। फ्लैश कार्ड यहाँ पे आपके लिए बहुत यूजफुल होगा, ठीक है। माइंड मैप जो है, माइंड मैप जो है, प्लीज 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 यार फॉर गॉड सेक आप जाइए माइंड मैप्स को डाउनलोड कर लीजिए आ, मेरे टेलीग्राम चैनल से, उनको एडिट करना अभी से शुरू कर दीजिए, प्रिंट आउट ले लीजिए, बैठ के उसको एडिट कर लीजिए। जैसे जितने आपके आ, जो नोट्स कॉपी है ना आपकी फिजिक्स और केमिस्ट्री की, फिजिकल केमिस्ट्री और फिजिक्स की, उससे जितने फॉर्मुलेज आपको लगते हैं कि इस साल नीट में आए, पहले नीट में आए हैं या फिर आ सकते हैं, उनको एडिट कर लीजिए इधर। यार माइंड मैप के थ्रू ना लास्ट के सात दिन में, तुम कमेंट सेक्शन में भी देखो इतने स्टूडेंट्स बोलेंगे कि लास्ट के सात दिन में कितने क्वेश्चन उनके माइंड मैप से आगे। फिजिक्स ईजी आती है यार नीट की, तो यहाँ से माइंड मैप से आप, मैंने बोला था आपको 120 से 140 मार्क्स आप सिक्योर कर सकते हो माइंड मैप के थ्रू। इतना अच्छा माइंड मैप है, उसको आप अपने हिसाब से एडिट कर लो, तो फॉर्मूला आप रिवाइज कर लोगे, फटाफट फ्लिप कर लो, हो जाए, हो जाएगा, लग रहा है ना, हो जाएगा आप, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब प्रो टिप्स मैं कुछ देना चाहूंगा, ठीक है। ये एंड सेक्शन है वीडियो का, यहां तक देख लो यार वीडियो तो please subscribe to the channel, काफी एफर्ट लगता है ऐसा कंटेंट जनरेट करने में, सोचने में, अपने इंटर्नशिप स्केड्यूल के साथ, ठीक है। तो पहली चीज प्रो टिप नंबर वन, कभी भी बॉटल अप नहीं करना, डोंट बॉटल अप. इसका मतलब यह है अपने अंदर अपना फ्रस्ट्रेशन जो है दबा के मत रखना, निकालो, फ्रेंड से डिस्कस करो, पेरेंट्स से डिस्कस करो कि हाँ तुम फ्रस्ट्रेटेड हो यार, तुम आ, हो सकता है तुम ऐसे college में गए हो जहाँ पे आ, ये जो है आ, तुम्हें पढ़ाई करने का कल्चर नहीं मिल रहा है, स्टूडेंट मस्ती मार रहे हैं, ठीक है, और तुम पढ़ना चाहते हो Neet 2023 के लिए, डिस्कस करो, शेयर करो चीज़ें, ठीक है। कंट्रोल द कंट्रोलेबल्स, जो चीज़ तुम्हारे बियॉन्ड कंट्रोल है ना उस पर दिमाग मत लगाना, फ्रस्ट्रेशन बढ़ेगा। पर अगर कभी फ्रस्ट्रेशन आता है तो डोंट बॉटल इट अप, तुम मॉम डैड से डिस्कस करो, टीचर से, या फिर जो आ, ये तुम्हारे फ्रेंड्स हैं वहाँ पे उनसे डिस्कस करो, ओपन अप कर लो। फिर don't be blind to mistake please यार, जो गलती तुम 2022 में की है ना वो 2023 में नहीं करना है। देखो अगर तुम आंख बंद कर लेते हो प्रॉब्लम के सामने तो प्रॉब्लम हट नहीं जाएगी। जिस दिन आंख खोलोगे ना टाइम निकल चुका होगा, प्रॉब्लम कभी नहीं सॉल्व कर पाओगे। तो तुम्हारी जो भी मिस्टेक्स थी 2022 की उसको लिख लो एक जगह और उसका सोल्यूशन अभी से ढूंढो, उस पर अभी से वर्क करना शुरू करो, ठीक है। अब ये याद रखना, बहुत बड़ी प्रो टिप है तुम्हारे लिए, life is do it yourself project. In fact मेरे लिए भी life is do it yourself project. कोई तुम्हारी हेल्प तभी करेगा अगर तुम उससे हेल्प मांगने चाहते हो। When you seek help you get help, ठीक है। बट अगर तुमसे बैठे हुए हो और रो रहे हो कोने में तो तुम्हारी कोई हेल्प नहीं करने वाला। एक दिन खुद ही तुम सोचोगे कि यार हाँ यार इससे अच्छा मैं मेहनत कर लेता, किसी से हेल्प मांग लिया होता, एक स्टार्ट मिल गया होता, उसके बाद मोमेंटम मेंटेन करके मैं नीट फोड़ दिया होता, ठीक है। तो रोते नहीं रहना यार, you have to help yourself because life is do it yourself project. दूसरा, iron clad your discipline and consistency. तुम जब partial drop ले रहे हो तो तुम्हें बहुत डिसिप्लिन्ड और कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा। तुम, तुम्हारे पास स्कोप नहीं है यार डिस्ट्रैक्शन का, डिविएशन का, मोह माया का स्कोप नहीं है। सारा मोह माया एमबीबीएस college में निकाल लेना तुम अपना। बट जब तक तुम उस college में हो जहां पे तुम्हारा मन नहीं लग रहा है, तुम्हारा पूरा टाइम, ठीक है, फोकस तुम्हारा इस पे रहना चाहिए, पूरा टाइम तुम्हारा इस पे रहना चाहिए कि तुम कैसे डिसिप्लिन कंसिस्टेंसी मेंटेन करके Neet 2023 फोड़ सको। तीसरी पॉइंट कि अभी से रिजर्व क्रिएट कर लो, स्टार्ट नाउ, क्योंकि हो सकता है आगे तुम बीमार पड़ जाओ, college का स्केड्यूल हो कुछ चेंज हो जाए, हेक्टिक हो जाए, आ, किसी एग्जाम में तुम फेल हो जाओ, college में कोई फेस्ट आ जाए, वैरायटी ऑफ डिस्ट्रैक्शन हो सकता है। तो partial drop ले रहे हो, अभी से पढ़ना शुरू करो। ये काउंसलिंग का वेट मत करो, मॉप अप राउंड होगा तब पढ़ना शुरू करेंगे, स्टार्ट नाउ, ठीक है। So guys this was the video for today, all the best, keep hustling and याद रखना यार, मैं throughout your PREPARATION journey तुमसे कनेक्टेड रहूंगा, YouTube के थ्रू, टेलीग्राम चैनल के थ्रू, मेंटोरशिप सेशंस के थ्रू, लाइव डिस्कशंस के थ्रू, ठीक है। So subscribe to the channel and Telegram channel को भी ज्वाइन कर लीजिए एंड माइंड मैप्स डाउनलोड कर लीजिएगा। ऑल्सो जितने भी क्वेश्चन पीडीएफ आपको वहां पे प्रोवाइड किए जा रहे हैं उनको आपको अटेंड करना है। ये पीडीएफ भी आप प्रिंट आउट ले लेना, इसका बहुत यूजफुल रहेगी आपके लिए, एक टेम्पलेट रहेगा हमेशा रेडी कि कैसे आपको रेड, ब्लू और ग्रीन फॉर्मेट में अपने प्रिपरेशन को, जो partial drop की प्रिपरेशन है उसको आप स्ट्रीमलाइन करोगे, राइट। ऑल द बेस्ट यार।